मैंने होंबर्ग में आपके 1 to 10 दिये हैं और एक दिन आपको 11 to 20 दे देंगे 21 तक हमने कंप्रीट कर लिये थे पहले से कोश्चन नमर 21 जो है यहां तक हमने आपके एक्जाम होने से पहले कंप्रीट कर लिया था और यह कोश्चन हमें 22, 23, 24, 25, 26 यह आपके से बाहर हो गया है इन कोश्चन पर तो करना नहीं है ठीक है अब 27 की बात करते हैं कोश्चन कोश्चन नमर 21 से हम इसाट कर रहा है तो कोश्चन नमर 27 है आपका के फार्मर बाई रे यूस्ट चेक्टर को रुपीश 12,000 ही पेग रुपीश 6,000 कैश्च और अग्री तो पे बालांस इन अनुवल इंस्ट्रॉल्मेंट रुपीश 500 प्लस 12 परसें इंट्रेस्ट उन कौन हाँ मुच विल्दा टैक्टर कोस्ट है तो कोस्ट है उस टैक्टर की उसमें से उसमें 6,000 जो है वो पे कर दिया यह कोश्ट आप टैक्टर इस 12,000 जो पेड अमांट है वो 6,000 जो पेड अमांट है वो 6,000 जो पेड आपक्टर की उसमें ठीक है जो रिमेंग अमांट है वो 6,000 हो जो उन पेड आमांट है आपका 6,000 है यह कोश्टन बिल्को सिंपल है नियां कर सकते हैं इस तरह के कोशन जुए है इस पर चाहते हैं हम इसे अपी में कनवर्ट करना चाहते हैं जो यह अंपेड इमांट है वसके जो इस्टॉल्מנ गर है 500 इस्टॉल्मेन्ट है प्लस इंटरेस्ट जो अनपड है यह पहले मज बीकैस होगा अक्था हुगा है यह इस्टॉल्मेंट आहु oyster में से कर लुए वह जाएगा आपका 6,000 का 12% यानि कि 720 ठीक है अब उतने जो है जो कस्टमर है उसमें क्या करना है जो 500 रुपीस भी पे कर रहा है और इन्टरेस सुष्टoire effa कर रहा है तो कि जो 500 रुपीस सबते कर रहा है ये साथ इंसे इन्टरेस करेइअ आप है वह जाएगा 5,500 पर इंटरेस करएगा 500 रुपीस सबते रुपीक्त पाढ़ित करें है इसससाथ कि इस तरिके से जो है आप करते चले जाएंगे तो थार्ड इस्टॉल्मेंट का अगर हम निकालते हैं तो वह आ जाएगा आपका 5000 पर क्याप्वेट करेंगे क्वैल परसेंट इस तो यह आपका वैसे सिंपल कोशिया है आपके फिर पर कि इस तर्मेंट पर जो इस तर्मेंट पर जो इस तरहा रहा है वह आपका यहां पर आपकर डिफ्रेंस घोजिए कंसेंट है यह अपने के आपको सुं फाइड आपर सुं आपर करने आ को स्वाइब करें तो एन अपॉण तू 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 ए प्लस वैल माइनस वन एन माइनस वन दी कितना है दी आपका माइनस सिच लिए इस दिए कॉम होती चलिए आ रही है इसलिए माइनस वागया ती आपका सिक्स हो गया सिक्स यहां 11 हो जाएगा माइनस कि इसकी जो वैल्यू आ रही है जो आपका सिर्ण हमने इंटर्स कैप्लेट किया है तो टोटल इंटर्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका टोटल इंटर्स हो में यहां पर आप माइनस करेंगे तो सिक्सि इल्टूफ जीरो फुट्लियू जीरो जीरो सिक्स जीरो जीरो शीन देडख किद्द॥्ट्स तो इतना इंट्रेस्ट हो गया, तो तोल जो कॉस्ट हुई आपकी, तो उसने पे किये थे, कॉस्ट ही ट्रेक्टन की, इतना उसको इस्टाल्मेंट के करना पड़ा, इंट्रेस्ट के करना पड़ा, यहाँ पर एड़ करने के पाद, मैं एक यहाँ पर एड करने के पाद, प्लस पूरसिक प इड़ करेंगे, यह हो जाएगा, है इसकत्र से हमें इस कोशिन को किया है जो टेक्सरीक की कोश्थी वो 12,000 थी जी कैवा थी जो पेड़ अगुए उन्पेड थेकर कर दिया नपर हम इंट्रेस्ट यो एय आट करें गे पर अन्पयंग वाउंट करेंगे जो पेड नहीं किया है अन्पय एंगा तो पहले मन्द तो इसके बाद तो किया है 500 रुपीज भी प्र कर दिया तो फाइव एड़नेटर विपी पर मांत भी दिया है पहली इस्पर्मेंट के साथ पर मांत यह नहीं नहीं बताया इस्टोल्मेंट के साथ 500 रुपी प्लस इंटर्ट टीय यह यह ली होगा मौ फॉली तो यह यह वाग आपको कल्कुरेट कर रहा हो गया है, ठीक है, 500 रुपी दिये प्लस 725 वी बार गया दिया, तो 500 रुपी आमने नहीं जोड़े, हमने तो सिर्फ इंटरस आज कर दिया, टोटल जो इंटरस आया है हमारा, वो इंटरस आ रहा है आपका 4,680, यह हमने टोटल जो कोस्ट रेक्ट वो इंटरस आपए रहा है, क्तुराव दिये नहीं है, क्तुμέरा से। पर जोटल जोटल जोटलोört, तो छिन बिदे नेक पोशने इंड टरीजे से मिथी तरिके से शम्षाद अली बाइट पर में इस्कुटर फोर रुपीश फिर टूएट टूएट अधिश्ट पीज उप्री टूएट विपेश पीजट एब निंग आट निएट टूएट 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 उट तो इसी तरीके से जो जो उन्पेड एमांट है उसके वो पे कर रहा है तो 22,000 है तो 4000 रुपीज अब मैंने इस तो प्रॉपर लेंगे जिए आपको समझा जा था अब मैं डैराइक की लिख देता हूं अब आप समझ गया है कैसे लिखना है तो यहां पर आप यह देखो 22,000 है और 4000 उसने पे कर दिया तो इसको लिख देखा है कर बाते है कोस्ट ऑफ इसकूटर है 22,000 है ठीक है जो पे कर दिया 4000 22,000 हो जाएगा अन्पेड एमांट हो गया आपका 18,000 यानि कि 18 इस्टॉल्मेंट बढ़ना है तो 18,000 तो रुपीज यह होगा है अब इंट्रेस्ट जो देना है वह 18,000 तो देना है तो फस्ट इयर में फस्ट इस्टॉल्मेंट पे जो इस्ट्रेस्ट लएगा फर्स्ट स्ट्रेस्ट इस्टा इस्सटॉल्मेंट इसक इंट्रेस्ट इस्ट इनए ने ??? तो इतना हो जाएगा 1800 हो ठीक है आप सेगिन पर लगाएंगे तो कितना हो जाएगा 1700 हो जाएगा अब इच जो सम सम हो जाएगा आपका 18 सम है तो 18 अपोन वो टूए एटीन हंदेड प्लस सैंटीन एंड एटीन माइनस वन लिख लू डी कितना है डी आपका हंदेड रुपीस कम होते चला जा रहा है तो माइनस हंदेड हो गया बस इसको स्वाल करना है यह नहीं तो यह हो जाएगा आपका अधिश्ञेंटीन माइनस से सेवंटीन एंडेड यानि यह हो जाएगा नाइन इन्टू जीरो जीरो किस्टीन में से साइवन माइनस या नाइन थिरी और शिक्स नाइन तू में से बनके नैंटीन एंडेड है ना यानि कि यह आ रहा है आपको 17,000 तो इतना दो इंट्रेस्ट पे किया ठीक है ना जो टोटल जो स्कूटर था उसके जो हमने जो पे नहीं किया था अंपेड एमॉंट पर हमें इतना इंट्रेस्ट पे करना पड़ा तो टोटल कॉस्ट प्र जाएगी आपकी इस्पूटर की आपके पास जो 22,000 है इसकूटर की कॉस्ट ही याना उसमें इतना इंट्रेस्ट भी दिना पड़ा 17,100 तो पोटल कॉस्ट जो हो गई वो गई आपकी 100 के यह हो गया तो अगर आप इस्टाल्मेंट में पे कर रहे हैं तो आपको की कॉस्ट कितनी हो जाएगी 39,100 हो जाएगी इसमें से इंट्रेस्ट बहुत जादा हो जाएगी ए परोड़ से ईसमें में पेक पेका बादा आपकोड़ा 17,100 में पेका देवित ट्रेस्ट वो इसमें पेका से अपती ही लाटर आपके क्ती हम जाएगी आपने परसन जो है अबने फोनिक है और अधार को रहता है। की तरीकर से युषय कि मुवेदी करते रहते है तो इक 정도로 से 1500 कौस पैसे अलड वह सुप्या भी पैसे आगे लिएस ज़ुए रापत हम इसkinet करें तो पहली जो तम है वो फोर हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी पहले जो परसन लेटर लिख रहा है तो फर्स तम जो होगी वो फोर हो जाएगी तो सेगंड टाम होगी शेकंड टाम में क्या होगा जो फोर और लिखेगा तो 4 इंटु 4 हो जाएगी वो ने समध होगी 4 इनटु4 ऑनर यानि के पैले जो लेटर लिखे जा रहा है वो वो तूर एक एक में कितुए फोन टुदी पावर्श ऊगए। सब कर्डिवािश करिटेंस सो हुआ है collegism Sum 237 तुछ में जू अब करने फोटु प आपनेstellदो कि निकाला कर्षे अगर में लीडिन पर ही फोटुदी पावर्श फिरियोग इक इस पावर्श में पर काॉल ठीक है यह आपकी जो है हर परसन अगर सो लीगता है जूसरे वाला भी फोल लिगता है इसी तरीकिसे लिए तो लुकर एक मिन कले तो वें चाना होता है अगर हमारे पास एंड का फार्मला हमने बताया हुगा है आपने अभी पोर्शन सॉल्ट किया है ए आर टूदी पावर एंड माइनस वन अपॉन आर माइनस वन आपने एग्जाम भी दिया है तो याद होगा फामला यही हम फामला यूज कर लेते हैं एक किसे का फूर और कितना हो देगा अब और हो गया पॉर तूदी पावर हम चले एट लेनए माइनस वन आपॉन अपौन आर मायनिस वन अर कितना है आपका और है तो यानि कि 4 upon 3 यह value बहुत बड़ी है कि इसको आप खुद calculate कर लेना 4 to the power 8 minus 1 है ना 4 को आपको 8 times multiply जाना तो यह तो हमने निकाल लिया कितने letters होंगे उनकी कोस्ट क्या होगी कोस्ट जो होगी एक लेटर की जो कोस्ट है उसरक्ती पैसा है यानि कि 1 upon 2 रूपीज है तो 1 upon 2 रूपीज क्या आप मंटिक्लाए कर लो 4 upon 3 into 4 to the power 8 minus 1 जो भी आपका answer आएगा वो आपकी टोटल लेटर्स जो पोस्ट किये गए है उनकी कोस्ट आ जाएगा चीश तरीके से इस कोश्ट को प्या है पेसित रूपीस 1 थाज़न इन आपका बेड लूपी कोश्ट को पीस तर्येट एब वर्चाट प्रुट आपका ये ते सम्ट किन एपकर प्य। पहले प्यूम, कोश्ट के अज आएगा, पुर्म, कोश्ट आएखी टुट रूपीज परूब। अँड आज़िस्टित के वाद ओन ए мешके तद मनें एकटादोगार्टिंए अफे से रेजक्टित टेहिए कारीज रेक्टान देंए टाहीं है सब्सक्राइब करना है आप सब्सक्राइब करना है तो यहां पर आप देखो 10,000 पर इंट्रेस्टोर पूर फर्स्टियर इतना हो जाएगा 5% 10,000 पर हम क्यापिनेट कर रहा है 5% यानि कि यह हो जाएगा 500 टुपिश यानि कि एमोज जो है वो आफ्टर वन इयर कितना हो जाएगा आप्टर वन इयर वो आपका वजाएगा आपका 10,500 टुपिट्यों ठीक है 10500 हे लेकिन इंट्रेस्ट जो हे सिंपिल इंट्रेस्स हे लेकिन इंट्रेस्स जुए सिंपिल इंट्रेस्स न मतलए हमें इंट्रेस् फैफंडिर पक लएँ तो हम जुए इंट्रेस्ट गल्यात कर रहे है oucom जोंगा since i am on full former तो कितना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 11,000 किस तरिके से अगर आप 14,000 का फोर्ट आप्टर 14 लिगालते हैं एमांट आपकर 14 लिए अना 14 लिए का मतलब 14 लिए का हम इंटरस्ट के कर रहा है वह हो जाएगा आपका 10,000 प्लस अना 7,000 यानि के 17,000 जाएगा फिर नोने पुछा है आफ्टर 20 लिए अमांट आफ्टर? 20 लिए के बाद यो अमांट होगा वह हो जाएगा आपका हम्में जो इंटरस्ट जो पेख कर लेंगे वह 10,000 हो जाएगा आपके यह आपके दो आंसर होगे अनोना पूछा था आफ्टर 14 यानि 17 यार में और आफ्टर 14 यार में तो उसके इसाथ सामने इसको कालेट किया है कि इसमें मेर्य कश्त से इसको किया है एकपर देख लेता है की सपर इसे के के हमने हैमाउं कुछ नहीं किया हैै अमाउंड विलगत कि कली ने हैंने सायंमें पोन शेर में कुछ लैंगो हमारे तक है अगर हम इसा करते ताए तक लेकिन बोलादर सिंप्लिले इंटरस करना है इसी हमें सिंप्लिंटरस के किया है यह हमने कोशन नंबर किया है आपका 30 बद दो कोश्चिन और रहते हैं रटीवन धरीटू नेक्स अप्रोगम अज पाट करना चाहेंगे आना इसको और प्रगार रहते हैं दो कोश्चिन उसको को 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 कि मैनुफेक्टिर रेकंट्स दाइड वैल्यों मशीर जिछ कॉस्टें रुपीश सब्सक्राइड एक यह बाइड परसेंट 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 वैल्यों एड आंड प्रफ फाइड यह मतलब यह कह रहा है कि हर साल वो टॉंटिव परसेंट डैप्रिशेट हो रही है यह अधू कि आटफिशेट का मतलब रेड्यू दो रही है उस्ते वैली कोई भी मश्यूने को कोई भी चीज हम खरीच था है तो उसकी जो पोस्ट है और रेड्यू दो होती है घरियासी अट पहले साल आपने कोई भी चीज करें देंगे, इसको तो भी पर्चेस किया, या बाइप पर्चेस किया, जो उसकी कॉस्की स्टी थाउड है, तो नेक्षिज अगर आप उसके सहल करते हैं, तो उसकी वैली जो है कम हो जाएगी। 20 परसेंट हो या 25 परसेंट हो, यह डिपैंड करता है, यह 10 परसेंट हो, इसले जो मशीन जो पाई की जाई है, जो मशीन की जो कॉस्ट है, वो है आपकी 15,625 परसेंट है। 15,625, we will depreciate each year 20% मतला उसकी जो कॉस्ट है, वो देप्रिशेंट हो रही है, तो find the estimate value at the end of 5 years, आपका 5 years रिकालना है, यानि कि पेस्पल आपका यह है वाल्यू, तो देप्रिशेंट हो रही है, उसकी जो रेट है, वो 5% है, 20% है तो रिक है, तो रिक है, उसकी जो value निकालने है, after 5 years निकालने है, तो आपने एक formula पड़ा होगा, compound interest वाला formula, तो उसमें क्या था? उसमें आप जो है, component interest निकालते हैं, यह हम use करते हैं, यह component test के लिए amounts की value, यह is equal to, C1 plus R upon 100, अभी हमने यह formula यूज नहीं किया था, क्यों अभी तरह हमें simple interest ही calculate किया था, component test calculate करते हैं, तो यहाँ पर हम component test बहुता है, जिसमें कि हम precise change करते हैं, हर installment के बाद, अभी तरह जो question के तो special wise है, यहाँ पर करते हैं, depreciate हो रही है, depreciate का मतलब है, कि reduce हो रही है, और reduce हो रही है, तो हम formula कर लेते हैं, 1 minus कर लेते हैं, plus P लेगा, बस, ठीक है, बस इतना ध्यान दाना है, तो यहाँ पर यह जो question दिया हुआ है, यह amount is equal to हो जाएगा, यहाँ पर 1 minus R, R कितना है, 20% है, 20 upon 108, to the power 5, इसको solve करना है, यहाँ पर आपका 5 आजाएगा, यानि कि 1, 5, 625, ठीक है, into, 5 में से minus 4 upon 5 to the power 5 है, यानि कि कितनी बार है, आपको 5 times इसको multiply करना है, तो 5 times अगर multiply करकर आप, ठीक है, इसको solve करना होगा, तो 5 से यह term ऐसी है कि cancer हो जाएगा, आप cancer करते हो, और यह जाएगा कर देखा हूं, 5 तुज़े 15, 5 जा 5, 5 जा 10, 5 से यह term हो जाएगा, 5, 6 जा 30, 5 जा 12, 5 से 25, और 5 से 25, 5 से करेंगे इसको 5 जा 5, 5 जा 10, 5 से 35, और दोनों 5 से करने एक सबाइट कितना जाएगा? 5 अगाएगा, कि इनके multiply करनो, 5, 4, 4 जे 16, 16, 4 जे 64, या 4, 4 जे 16, 16 की 5 से करना ही पर है, तो 16 जे 80 हो गया, इंटो 64 हो गया, 0 यानि कि उसकी कीमत थी, पहले 15,000 थी, पांस साल वाद उसकी कीमत जो हो जाएगी, वो 5,100 कॉन्कुरिय हो, अगर वो 20 परसेंट जो है, हर साल डेप्रिशेट होती है, थी, कीमत थी, पफवेद़ 5,100 कॉन्कुरिय। प्रिट नएक सब्सक्राइब लाग ना है थाटी तू 32 में, 150 workers were engaged to finish a job in a certain number of days. 4 workers dropped out on 2nd day, 4 more workers dropped out on 3rd day, and so on. But the 150 workers were engaged to finish a job in a certain number of days. मतलब ये कह रहा है कि 150 workers नहीं गेज़ किये गएधे, तो अगर 150 workers सपोस्कों उसको complete कर रहे हैं, एंड देवलें. लेक्स वन्फिप्टी वर्कर्ट वन्फिप्टी वर्कर्ट है . फिन एंड ते Τ, तोçar. और वन्फिप्टी वर्कर्ट्ट्ट्र कर रहे हैं,ering क्मिट्ट्ट्र करें politique वर्कर्ट्र थो dopo तो फिर्वेक फिरिश करेगा तो वन वर्कर विल पिर वर्क 159 150 अमर 150 10 10 अगर एक एक ही आदमी से सारा काम किराए जाया है तो उसको तो भी जारा दिन लेंगे वो 150 अमर अगर यह समझेगे कि जैसे एक वन वर्कर का किसी काम को एक दिन में पूरा करें और एक आदमी काम करेंगे अगर आदमी से काम कराना है तो हमने इसको वन वर्कर में कंवर्ट कर लिया इसको अब हमारे पास क्या हो रहा है कि पहले दिन जो है 150 वर्कर से फिर वो कह रहे हैं कि वर्कर वीडियूद होते से रहा रहा है हग बार पहले फिर फिर क्या हो जाते हैं वन फॉर्टी एप रह जाता है फिर वन फॉर्टी तू रह जाता है फिर वन फॉर्कर जो है तेली ड्रॉप कर रहे हैं 150 वर्कर वर इंगेज तू फिर जोब इन थे नंबर आप इस तरीके से हम चलते रहते हैं तो क्या हो रहा है कि आठ भी जारा लग रहा है इसने लगने चाहिए तो जो हमने डिसाइड किया था एंड डेज की जाएगा अब जो तेज लग रहे हैं वह एंड प्लस एट जेव लग रहे है यानि कि जो टॉम हो जाएंगी वह एंड प्लस एट टॉम तो लेंग इसी कर्टू 150 है यह मतलब है हमने इस तरी किसी किया है कि हमने यह निगालने है कि कितने देज हैं हमें चाहिए हैं यहां पर तो राइट साइड में हुआरे 150 ही रहते तो 150 एंड लगते हैं लेकिन क्या हो रहा रत क कर बड़कर रीडि़ंЗ रहते चले जा रहा है तो उससे क क्या अवरत पड़ा कि आइफ भी ज़्यादा लग रहा है तो इसको हमें जो नमबर अफ दिस लेफ साइट के और नमबर अफ दिस राइट साइट के वह कैसे हुने से एक पर होने चीए तो इन दोनों को हम एक को लगत तो यहां पर क्या हो जाएगा एन प्लस एक अपॉन तू तू यह प्लस एन माइनस वन यहां एन कितना है यहां एन की वैजिव आपकी अपकी अप्लस एन माइनस वन दी कितना है आपका दी आपका पूर है माइनस का पूर है ना डी कितना है इस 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 वीगल दू वन सब्सक्राइब यह आपकी जो एक्वेशन है एन प्लस एट अपन टू का मुझल ले जाते हैं तो यह हो जाएगा आपका थ्री अंडेड यह हो गया आपका अंड प्लस एट माइनस से मंटिपलाई करेंगे माइनस का पूर हैं यह प्लस का सैवन है माइनस का अब इसकी हम मंटिपलाई करते हैं और इसको आप सॉल कर लेना कभी आपकी जो है यह आफ हो जाए क्लास ठीक है इसमें कुछ नहीं है अब इसमें दो एंड की वैल्यों आपकी आजाएगी जो भी एंड की वैल्यों आजाएगी ठीक है उसमें आप यह एट देज और प्लस कर देना अगर आफ हो जाती है अजर्वाइस तो हमें सॉल करें रहा हूं 10 में से 2 माइनस के 8 और 9 में से 3 माइनस करेंगे 6 268 हो गया हम माइनस के 4 हैं यह 300 N है एंड की वैल्यों आपको क्लेट करेंगे अब एंसे हम अग्डिपलाई गे रहां है 268 N माइनस के 4 N स्क्वाइर प्लास के 8 और 64 8 6 और 48 48 में 6 और करा 54 8 और 64 8 6 और 48 8 और 16 16 में 6 और करा 22 25 कराश्य। 22 कराश्य। 22 कराश्य।